हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने मोबाइल में डेटा को सेव कर पाएंगे। या अभी लॉकडाउन के टाइम पे आपने देखा होगा आपका डेटा बहुत जल्दी ख़त्म हो रहा होगा, तो मैं ऐसी कुछ टिप्स या ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिससे आपका डेटा बहुत कम यूज़ होगा और आप उसको बहुत देर तक यूज़ कर पाएंगे। तो दोस्तों आगे चलते हैं। दोस्तों पूरी जानकारी दूंगा कैसे आप उसको अपने मोबाइल में कम यूज़ करने पर डेटा सेव कर पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों।
पांच टिप्स बताऊंगा जिसके अंदर आपका डेटा सेव होने लगेगा और कम यूज़ होगा। तो उसको कैसे करते हैं इम्प्लीमेंट और कौन-कौन सी टिप्स बताऊंगा। तो सबसे पहले टिप को लेके चलता हूं। तो सबसे पहले टिप्स या जो ट्रिक है वो है गूगल क्रोम को लेके है। तो आपको कुछ नहीं करना है, गूगल क्रोम पे जाना है। देन गूगल क्रोम को ओपन होने के बाद आपको यहाँ थ्री डॉट्स पे जाके ला सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे लास्ट थर्ड ऑप्शन है लाइट मोड। तो आपको लाइट मोड को इनेबल करना है। ये मोस्टली ऑफ रहता है। आप देखेंगे अगर इसको ऑफ, मेरा ऑन था प्रीवियसली, अगर ये ऑफ रहता है तो उसमें लिखा भी हुआ है। अगर आप इसको ऑन करेंगे तो ये पहले जो आपका डेटा यूज़ करता है उससे sixty percent less data use करेगा अगर आप लाइट मोड को ऑन करके चलाएंगे। यानी कि अगर आप लाइट मोड बंद करके कोई भी डेटा या कोई भी ब्राउजिंग करते हैं उसमें अगर स्वयं भी यूज़ होता है, अगर आप ऑन करके उसको यूज़ करेंगे तो आपका सिक्सटी परसेंट डेटा सेव होगा। तो एक सबसे पहला जो टिप एंड ट्रिक है वो लाइट मोड को लेके और गूगल क्रोम को लेके है। जो सेकंड जो मैं बताने वाला हूँ गूगल प्ले स्टोर के बारे में बताने वाला हूँ जो टिप है। आपने देखा होगा कि बैकग्राउंड में कुछ आपके ऐप्स रहते हैं वो अपडेट हो जाते हैं बिना कुछ परमिशन के। गूगल गूगल पूरी अपडेट करते हैं जो आप यूज़ भी नहीं करते, ऑटो अपडेट्स कर देता है, जिससे आपका डेटा बहुत ज़्यादा खर्च होता है। तो उसको कैसे बंद करें, उसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है, यहाँ थ्री डॉट्स में जाना है, सेटिंग्स में जाना है। देन ये देखा है, आप देख सकते हैं जनरल सेटिंग में आस्क डाउनलोड प्रेफरेंस में मैंने आस्क एवरी एवरी टाइम कर दिया है कि बिना मेरी परमिशन के नहीं होगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये ओवर एनी नेटवर्क पे होता है। तो दोस्तों ऑटो अपडेट ऐप्स ये भी मैंने डू नॉट अपडेट पे कर दिया है। देन ऑटो प्ले वीडियो को भी do not update auto play video पे मैंने कर दिया है। तो इससे आपका डेटा मैक्सिमम सेव होने लगेगा जो कि आप आपको आगे जाके यूज़ कर पाएंगे। तो सेकंड कंट्रोल तो ये हो गया, सेकंड टिप्स तो ये हो गई। जो तीसरी टिप्स है वो है फेसबुक को लेके। आपने देखा होगा दोस्तों, अगर आप फेसबुक यूज़ करते हैं जैसे कुछ वीडियोस होती हैं जो ऑटो प्ले हो जाती हैं, जैसे आप यूज़
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं एबीपी।
जिसे आपका डेटा बहुत ज़्यादा खर्च हो रहा है, जो कि आपके मतलब की भी नहीं होती और आप बिना मतलब वो वीडियोस ऑटो प्ले हो सकती हैं। तो उसको कैसे स्टॉप करेंगे जिससे आपका डेटा सेव हो, तो उसके लिए आपको यहाँ थ्री डॉट्स में जाना है, लाइक यहाँ पर सेटिंग्स में एंड प्राइवेसी में जाना है, सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आप देखेंगे नीचे आएगा मीडिया एंड कॉन्टैक्ट्स, आपको उसमें जाना है। देन यहाँ ऑटो प्ले वीडियो का ऑप्शन दिख रहा है on mobile data and WiFi connection, आपको इसको खोलना है और नेवर ऑटो प्ले वीडियो पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आप बैक कर देंगे। इससे क्या होगा, आपके दो फ़ायदे होंगे, एक तो आपकी बैटरी भी सेव होगी और आपका डेटा भी कम यूज़ होगा। आप देखेंगे, अब अपन चलते हैं फेसबुक पे, अब कोई सी भी वीडियो है ये ऑटो प्ले नहीं होगी जब तक ये ऑटो प्ले नहीं होगी, जब तक मैं उस पर क्लिक नहीं करूँगा, जब तक प्ले नहीं होगी। लाइक अब मुझे वीडियो देखना है तो मैं इसको प्ले करूँगा तो ये प्ले होने लगेगी, नहीं तो ये प्ले नहीं होगी। तो ये थर्ड जो मेरी टिप्स थी, ये थर्ड टिप्स थी। जो फोर्थ टिप है वो है मेरी व्हाट्सअप को लेके। आपने देखा होगा व्हाट्सअप पे कोई भी अननेसेसरी ग्रुप में कोई वीडियोज़ या फ़ोटोज़ आती हैं जो आपको डाउनलोड नहीं करनी होती और ऑटो डाउनलोड हो जाती है, जिससे भी आपका डेटा बहुत ज़्यादा खर्च होता है। तो उसको कैसे सेव करें या कैसे उसको बना करें कि वो डाउनलोड ना हो आपके बिना परमिशन के, उसके लिए आपको व्हाट्सअप पे जाना है। व्हाट्सअप के जाने के बाद आपको यहीं थ्री डॉट्स में जाके सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आप देखेंगे लास्ट सेकंड थर्ड ऑप्शन है डेटा एंड स्टोरेज यूजेस, आपको उस पर जाना है। और ये मीडिया ऑटो डाउनलोड आप देख रहे हैं लिखा हुआ है, या व्हेन यूजिंग Mobile Data, आपको इस पर क्लिक करना है। ये बाय डिफ़ॉल्ट क्लिक रहता है सब पे, आपको यहाँ पर सबको अनसेलेक्ट करना है एंड ओके कर देना है। इससे आपका डेटा मोस्टली कम हो जाएगा। जो फालतू के वीडियोस या फ़ोटोज़ आते हैं बिना परमिशन के आपके डाउनलोड नहीं होंगे जब तक आप क्लिक नहीं करेंगे। और अगर आप चाहते हैं और डेटा यूज़ कर सेव करना तो आप लो डेटा यूजेस या कॉल पे भी कर देंगे। अगर कोई कॉल आएगी तो वहाँ भी आपका डेटा सेव होने लगेगा। तो ये फोर टिप्स दोस्तों। जो पांचवी टिप्स मैं बताने वाला हूँ वो सेटिंग्स के ऊपर लेके जाने वाला हूँ। मोबाइल सेटिंग्स में जाके आप मोबाइल सेटिंग्स में जाएँ, आपका कोई सा भी मोबाइल हो, कनेक्शन में जाके वहाँ पर डेटा यूजेस पे जाना है आपको। कोई से मोबाइल पे सब पे अलग अलग ऑप्शन पे रहता है। मेरा सैमसंग का है तो मेरे में कनेक्शन में जाके डेटा यूजेस में जाके और यहाँ पर जाना है मुझे Mobile Data यूजेस में। यहाँ पर आप देखेंगे जो ऐप्स बताएगा जिसमें आपने सबसे ज़्यादा डेटा यूज़ करा है। लाइक ये देख रहे हैं आप, देख रहे हैं TikTok, Google Play Store, WhatsApp business, Facebook या यूट्यूब, then then. Like अब मैं चाहता हूँ कि जैसे कुछ ऐप्स में बैकग्राउंड में मेरी, जैसे आप देखेंगे टिकटॉक पे ये लिखा हुआ है अलाउ बैकग्राउंड डेटा यूजेस, अगर मैं इसको ये बंद कर दूँगा तो अगर मैं बाहर हूँ, मान लीजिए मैंने ऐप्स को बंद कर दिया है तो उसमें कोई डेटा यूज़ नहीं होगा, उसमें भी मेरा डेटा सेव होने लगेगा। जो फालतू की नोटि-, नोटिफिकेशंस आती हैं, आपने देखा होगा नोटिफिकेशन आती है, वो भी डेटा यूज़ करती हैं। तो आप ये बंद कर देंगे तो आपके नोटिफिकेशन बंद हो जाएगी और आपका डेटा आना, डेटा आपका बचना चालू हो जाएगा। और अगर आप ये व्हाट्सएप पे करेंगे, अगर आप व्हाट्सएप पे ये अलाउ बैकग्राउंड डाटा इसको बंद कर देंगे तो उसमें ये होगा कि आपके जो मैसेज आने हैं या नोटिफिकेशंस आएंगी ना व्हाट्सएप पे, वो भी बंद हो जाएंगी। वो जब तक नहीं आएगी जब तक आप व्हाट्सएप को ओपन करके ना देखें। तो इसलिए आप उसको व्हाट्सएप पे मत करिएगा, दूसरी ऐप्स पे कर दीजिएगा। लाइक ये क्रोम पे अगर आपको बैकग्राउंड में नहीं चाहिए तो क्रोम पे बंद कर दीजिएगा। इंस्टाग्राम पे, इंस्टाग्राम पे मैसेज आते होंगे, जो भी बहुत सारी ऐप्स हैं जिसके आपको बैकग्राउंड में नहीं चाहिए रहती है एडवर्टाइजमेंट या जो भी मैसेज रहते हैं, तो वो भी आपके सेव होना चलेगा। लाइक मुझे इस पर नहीं चाहिए तो मैंने इसको भी बंद कर दिया और यहाँ से बंद कर दिया, तो ये भी डेटा सेव होना मेरा मोस्टली थोड़ा बहुत चालू हो जाएगा।
फेसबुक पे कर दिया, बैकग्राउंड डेटा यूज़ ना हो, जब तक आप उसको खोलोगे नहीं, जब तक वो बैकग्राउंड में यूज़ नहीं होगी तो वो भी आपका डेटा सेव होने लगेगा। तो ये तीसरा पांचवा ऑप्शन था, पांचवी टिप्स एंड ट्रिक्स। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and comment ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो थैंक यू दोस्तों, ज़रूर मुझे कमेंट्स करके बताएं आपको।